श्रीकाल भैरव की उत्पत्ती कैसे हुई? जानिये पौरानिक रोचक जानकारी। भैरव कलियुक के जागरित देवता है। शिफ पुराण में भैरव को महादेव शंकर का पूर्ण रूप बताया गया है। भगवान शंकर के अफ्तारों में भैरव का अपना एक विशिष्ट महत्व है। तंत्राचारियों का मानना है कि वेदों में जिस परम पुरुष का चितरन रुद्र में हुआ, वह तंत्र शास्त्र के ग्रंतों में उस स्वरूप का वर्णन भैरव के नाम से किया गया, वामकेश्वर तंत्र की योगिनी हरिद्य दीपिका टीका में अमरितान अंदनात कहते हैं। भसे विश्व का भरण, रसे रमश, भसे वमन अर्थात स्रिष्टी को उत्पत्ती पालन और सहार करने वाले शिवी भैरव हैं। तंत्रालोग की विवेक्टिका में भगवान शंकर के भैरव रूप को ही स्रिष्टी का संचालक बताया गया है। श्री तत्वनिधी नाम तंत्रमंत्र में भैरव शब्द के तीन अक्षरों के ध्यान के उनके त्रिगुनात्मक स्वरूप को सुस्पष्ट परिचे मिलता है, क्योंकि ये तीनों शक्तियां उनके समाविष्ट हैं। अक्षरवाली जो भैरव मूर्ती है वह श्यामला है। भद्रासन पर विराजमान है तथा उदे कालिक सूर्य के समान सिंदूर वर्णी उसकी कांती है। वह एक मुखी विग्र अपने चारों हाथों में धनुष, बान वर तथा अभै धारन किये हुए हैं। वह अक्षरवाली भैरव मूर्ती श्यामवर्न हैं। उनके वस्त्र लाल है। सिंग पर आरूड वह पंच मुखी देवी अपने आठ हाथों में खडग, खेट, मूसल, अंकुष, गदा, पाश, शूल वर तथा अभै धारन किये हुए हैं। वह अक्षरवाली भैरवी शक्ती के अभूशन और नर्वर फाटक के सामान श्वेथ हैं। वह देवी समस्त लोकों का एक मात्र आश्रे हैं। विक्सित कमल पुष्प उनका आसन है। वे चारों हाथों में क्रमशह दो कमल, वर एवं अभै धारन करती हैं। सकंद पुरान के काशिखंट के 31 अध्याय में उनके प्राकटे की कथा है। गर्व से उनमत ब्रहमाजी के पांचवे मस्तक को अपने बाए हाथ के नकाग्र से काट देने पर जब भैरव ब्रहमा हत्या के भागी हो गए। तब से भगवान शिव की प्रियपुरी, काशी में आकर दोश मुक्त हुए। ब्रहम वैवत पुराण के प्रकृती खंडांतरगत दुर्गोपाख्यान में आठ पूजे निर्दिष्ट हैं महा भैरव, सहार भैरव, असितांग भैरव, रूरु भैरव, काल भैरव, क्रोध भैरव, तामरचूर भैरव, चंद्रचूर भैरव। लेकिन इसी पुराण के गणपती खंड के 41 अध्याय में अश्ट भैरव के नामों में साथ और आठ क्रमांग पर क्रमशय कपाल भैरव तथा रूद्र भैरव का नामों लेख मिलता है। तंत्रसार में वरनित आठ भैरव असितांग, रूरू, चंड, क्रोध, उन्मत, कपाली, भीशन सहार नाम वाले हैं। भैरव की आराधना में कठोर नियमों का विधान भी नहीं है। ऐसे परम खृपालू एवं शीग्रफल देने वाले भैरवनात की शरण में जाने पर जीव का निश्चे ही उध्धार हो जाता है। वीडियो को लाइक वशेर कर हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लेवें। धन्यवाद।